अस्सलाम वालेकुम आज हम बना रहे हैं एक इंटरनेशनल डिश जिसका नाम है शाकशुका। ये मैंने बहुत ही इजी तरीके से बनाई है, आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। शाकशुका नाम सुन के आप भी सोचने लगे होंगे कि शाकशुका क्या है, लेकिन ये ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है और इसका नाम सुनते ही अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन ये ऑमलेट ही होता है, ये टर्किश ऑमलेट है, इसे बनाना कोई मुश्किल नहीं है, नाम थोड़ा अजीब है लेकिन बनाना बहुत ईजी है। चलिए आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिए हैं चार अंडे, एक आलू जिसे हमने स्लाइस में काट लिया है, एक शिमला मिर्च पीली और हरी इसे भी काट लिया है, एक टमाटर, एक हरी मिर्च इसे भी बारीक काट लिया है, एक टमाटर का हमने पेस्ट तैयार कर लिया, दो चम्मच ऑयल, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक प्याज जिसे हमने बारीक काट लिया। हमने गैस पर पैन चढ़ा दिया है, ये गर्म हो गया है। अब हम इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये आलू डाल देंगे। इसे हमने स्लाइस करके रखा है, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। आलू को इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे, दोनों तरफ से इसे अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। आप चाहो तो आलू को स्किप भी कर सकते हो। हमने यहाँ पर थोड़ा सा इसका टेस्ट चेंज करने के लिए आलू को फ्राई करके इसमें डाला है, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। आलू बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं, ये देखिए आप देख सकते हैं। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। इसी पैन में जिसमें थोड़ा सा ऑयल बचा है, इसमें हम थोड़ा सा बटर ऐड कर देंगे, इसे गर्म होने देंगे। बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें ये जो हमने प्याज को चॉप करके रखा था इसे हम ऐड कर देंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से इसमें मिला लेंगे। साथ ही हम इसमें सभी वेजिटेबल जो हमने कट करके रखी थी ये इसमें ऐड कर देंगे। वेजिटेबल्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हो। हमें जो यहाँ पर पसंद थी वेजिटेबल्स वो हमने इसमें डाल दी हैं। सभी वेजिटेबल के साथ ही हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे जो हमने पहले ही तैयार करके रखा था। इसे इसमें डालने के बाद इसे अच्छे से इसमें मिला लेंगे। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से इसमें मिला लेंगे और दो मिनट तक इसको इस तरीके से भूनते रहेंगे। लहसुन अदरक के पेस्ट को भूनते हुए दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें सभी मसाले ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से इसमें मिला लेंगे। सभी मसाले इसमें अच्छे से मिल गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। इसे पकते हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं। ये अच्छे से भुन गया है। ये देखिए, आप इसे देख सकते हैं, ये अच्छे से भुन गया है और सब्जियां भी अच्छे से गल गई हैं। अब हम इसमें जो हमने आलू को फ्राई करके रखा था वो इसमें डाल देंगे।
सभी फ्राई आलू इसमें डालने के बाद हम इसे अच्छे से इसमें मिला लेंगे। आलू बहुत अच्छे से इसमें मिल गए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से लग रहे हैं ये, और सब्जियां भी हमारी बहुत अच्छे से गल चुकी हैं। अब हम इसे 2 मिनट तक इसी तरीके से चलाते रहेंगे। आलू और वेजिटेबल्स बहुत अच्छे से मिल गए हैं और बहुत बहुत अच्छा लग रहा है। अब हम इस तरीके से इसमें पॉकेट बना लेंगे और हमने अंडे पहले ही तोड़ के रख लिए थे, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम पॉकेट बनाते जाएंगे और एक एक एग हम इसमें ऐड करते जाएंगे। हमने इसी तरीके से 4 पॉकेट बना ली हैं और 4 ही हमने एग आपको दिखाए थे, वो हमने तोड़ के पहले ही रख लिए थे। 4 पॉकेट बनाने के बाद इन्हीं चारों पॉकेट में हम इस एग को ऐड कर देंगे। बहुत ही तसल्ली से और आराम से हम एग इसमें ऐड करेंगे, कोई जल्दबाजी की बात नहीं है। बहुत आराम से पॉकेट बनाएंगे और ये एग इसमें ऐड कर देंगे। कहीं-कहीं ये अंडों को इसमें डाल दिया जाता है और उसकी भुर्जी बना दी जाती है। चारों एग हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। ये देखिए लग रहा है ना कुछ अलग सी यूनिक सी डिश, ये बहुत ही अच्छी लगी थी। ये देखिए हम ऊपर से इस पर मिक्स हर्ब ऐड करेंगे, साथ ही हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड करेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम बढ़ती कर सकते हो। हमने इस पर थोड़ा सा ऊपर से चिली फ्लेक्स भी ऐड किया है, इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। अब हम इसमें थोड़ा सा ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा चीज़ ऐड करेंगे। चीज़ से इस पर क्रीमनेस आती है। ये देखिए इस तरीके से हम इस पर ऊपर से चीज़ डाल देंगे। आप चाहो तो पहले चीज़ डाल सकते हो और उस पर एग डाल सकते हो। हमने ये ऊपर से डाला है और इसे कवर करके 5 से 7 मिनट के लिए ऐसे ही ढककर छोड़ देंगे। इसको जो हमने कवर करके रखा है इसकी टाइमिंग आप अपने हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हो। हमने इसे 5 मिनट के लिए रखा है। आप इसे अगर एग को थोड़ा और पका कर खाना चाहते हो इसे टाइमिंग को और इसे बढ़ा सकते हो। ये देखिए इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे और इसे बाहर निकाल लेंगे। बहुत इजीली ये आराम से निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे निकाल लेंगे। ये बहुत ही लाजवाब लगता है और देखने में तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे एक बार हमारे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।